भाजपा सरकार लखनऊ का नाम बदल करके लक्ष्मण के नाम पर रखना चाहती है,
जी।
इसलिए लखनऊ ही रहे। और यदि सरकार नाम बदलना ही चाहती है
हम्म।
तो लखनऊ राजा LakhanPasi की राजधानी रही है।
जी।
नाम अगर बदला भी जाना है, रखा भी जाना है, तो राजा LakhanPasi के नाम पर लखनऊ का नामकरण किया जाए।
जी।
या अगर कहीं किसी शहादत को सम्मान देना है
हम्म।
तो PasiSamaj की ही वीरांगना ऊदा देवी जी थी,
जी।
जिन्होंने अपने अकेले बलबूते पर 36 अंग्रेजों को मार गिराया था।
जी।
तो LakhanPasi या वीरांगना ऊदा देवी के नाम पर अगर नामकरण होता है तब तो इसका स्वागत होगा। लक्ष्मण जी का कोई योगदान लखनऊ के इतिहास में, निर्माण में नहीं है। अगर लक्ष्मण जी के नाम पर लखनऊ का नाम रखा जाएगा
जी।
तो राजा LakhanPasi का अपमान होगा, वीरांगना ऊदा देवी का अपमान होगा, और साथ ही साथ इतिहास के विपरीत आचरण पर जनता खामोश नहीं बैठेगी।
जी। नमस्कार, इस समय हम जनजागरण पर उपस्थित हैं और हमारे साथ इस समय है पूर्व मंत्री Swami Prasad Maurya जी। और सर, हमारा सवाल यह है, आज इस समय चर्चा का विषय बना हुआ है लखनऊ का नामकरण को लेकर, और आपके बयान के बाद पूरा PasiSamaj अपने स्वाभिमान को लेकर आंदोलित है और जगह-जगह प्रदर्शन कर रहा है, ज्ञापन दे रहा है। तो क्या वाकई में भारतीय जनता पार्टी लखनऊ का नामकरण जो है चेंज करना चाह रही है?
देखिए, जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी
जी।
सभी मुद्दों पर पूरी तरीके से फेल है,
जी।
बेतहाशा बेरोजगारी बढ़ रही है, नौजवान बेरोजगारी की त्रासदी झेल रहा है, महंगाई से जनता की कमर टूट रही है, जीएसटी को लघु एवं मध्यम व्यापारियों को लूट का माध्यम बना दिया गया है, सारे विकास काम ठप हैं, किसानों का खेत छुट्टा जानवर चल रहा है, किसानों की उपज आज क्रय केंद्रों के माध्यम से नहीं बल्कि बिचौलियों के माध्यम से खरीदी जा रही है, सरकारी संपत्तियां प्राइवेट हाथों में बेची जा रही हैं।
जी। हम्म। जी। जी।
तो इन समा अप, अपनी असफलताओं पर चादर डालने के लिए भाजपा सरकार हमेशा कहीं जिले का नाम बदलने की राजनीति करती है,
जी। जी।
कहीं किसी के निर्माण कार्य कराए पर अपना नाम प्लेट लगवाती है। सस्ती लोकप्रियता हासिल करने के चक्कर में जनता का ध्यान भटकाने के लिए इस प्रकार की दांव चलती है।
जी। जी।
जैसा कि भी जानकारी मिली कि भाजपा सरकार लखनऊ का नाम बदल करके लक्ष्मण के नाम पर रखना चाहती है,
जी।
जबकि यही वो लखनऊ है जहाँ से सांसद बन के अटल बिहारी वाजपेयी देश के प्रधानमंत्री बनते थे और हमेशा कहते थे, लखनऊ गंगा जमुनी तहजीब का केंद्र है।
जी।
आज अटल बिहारी वाजपेयी जी के न रहने पर इसके मायने कैसे बदल गए?
हम्म।
लखनऊ की पहचान पूरे विश्व में लखनऊ के नाम से है, इसलिए लखनऊ ही रहे। और यदि सरकार नाम बदलना ही चाहती है
हम्म।
तो लखनऊ राजा LakhanPasi की राजधानी रही है।
जी।
नाम अगर बदला भी जाना है, रखा भी जाना है, तो राजा LakhanPasi के नाम पर लखनऊ का नामकरण किया जाए।
जी।
या अगर कहीं किसी शहादत को सम्मान देना है
हम्म।
तो PasiSamaj की ही वीरांगना ऊदा देवी जी थी,
जी।
जिन्होंने अपने अकेले बलबूते पर 36 अंग्रेजों को मार गिराया था।
जी।
तो LakhanPasi या वीरांगना ऊदा देवी के नाम पर अगर नामकरण होता है तब तो इसका स्वागत होगा। लक्ष्मण जी का कोई योगदान लखनऊ के इतिहास में, निर्माण में नहीं है। अगर लक्ष्मण जी के नाम पर लखनऊ का नाम रखा जाएगा
जी।
तो राजा LakhanPasi का अपमान होगा, वीरांगना ऊदा देवी का अपमान होगा और साथ ही साथ इतिहास के विपरीत आचरण पर जनता खामोश नहीं बैठेगी, सड़क पर निकलेगी, इसका विरोध भी करेगी।
जी।
या तो लखनऊ रहे, नाम बदलना बहुत जरूरी है तो राजा LakhanPasi के नाम पर या वीरांगना ऊदा देवी के नाम पर।
जी। अ, अ, सर जो है इस समय जो है बिहार में जनगणना, जाति जनगणना चालू है, तो जाति जनगणना उत्तर प्रदेश में हो, इसके लिए आपकी क्या राय है?
देखिए, राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अखिलेश यादव से हमारी वार्ता हो चुकी है।
जी जी।
हम जातिगत जनगणना कराने के लिए
हम्म।
लिखित रूप से केंद्र सरकार से अनुरोध भी करेंगे,
जी।
आवश्यकता होगी जनता के बीच में भी जाएंगे, जन अभियान भी चलाएंगे और जन जागरण के माध्यम से
जी।
हम लोगों को सावधान भी करेंगे कि किस तरीके से भाजपा सरकार जब से आई है, नारा तो देती है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास,
जी।
लेकिन बारी बारी से सबका सत्यानाश कर रही है। अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात और पिछड़े वर्गों के आरक्षण को खत्म कर रही है। इनके आरक्षित जगहों पर सामान्य वर्ग के लोगों को जबरदस्ती नियुक्ति पत्र पकड़ा रही है। यहाँ तक कि अब तो विज्ञापनों में भी बड़े पैमाने पर आरक्षण में कटौती करके
जी।
जो भारतीय संविधान द्वारा अनुमन्य आरक्षण है उसको ला करके कहीं दो फ़ीसदी कहीं तीन फ़ीसदी कर रही है। तो स्वाभाविक रूप से आज भारतीय संविधान के निर्देशों की धज्जियाँ सरकार उड़ा रही है। संविधान विरोधी इस रवैये को देखते हुए हम जनता के बीच में जाएँगे, सरकार की काली करतूतों को उनके बीच में रखेंगे।
जा, जातीय जनगणना अगर होती है तो क्या फ़ायदे क्या फ़ायदे निकल के आएँगे?
स्वाभाविक रूप से जातिगत जनगणना हो जाने से ये निश्चित होगा कि हमको बजट का समानुपातिक हिस्सा आबादी के सापेक्ष
हम्म, जी। हम्म,
देने के लिए हम सरकार को मजबूर करेंगे।
जी।
जैसे पहले शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स के लिए स्पेशल कंपोनेंट प्लान था, भाजपा सरकार ने उसको ख़त्म कर दिया।
जी।
आज अनुसूचित जात अनुसूचित जनजाति के अनुपात में, उनकी संख्या के अनुपात में जो बजट का हिस्सा बढ़ता था, स्पेशल कंपोनेंट प्लान के योजना के तहत योजना खत्म हो गई।
जी।
हम सरकार को बाध्य करेंगे कि आबादी के सापेक्ष बजट में भी समानुपातिक हिस्सेदारी हो, बंटवारा हो, जिससे कि सभी समाज को विकास की मुख्य धारा में खड़ा होने का अवसर मिले।
सर एक इस समय जाति का बहुत ज़्यादा चर्चा चल रही है। एक PasiSamaj में ही एक और राजा मतलब कुछ लोग पासी कहते हैं कुछ लोग राजभर कहते हैं। महाराजा Suheldev को लेकर आपकी क्या राय है?
देखिए, अगर इतिहास के अतीत में, इतिहास के अतीत में जाइएगा
दो समाज दो हिस्सों में बटा हुआ है। जी जी।
तो दोनों एक हैं।
जी।
अंग्रेज की गजेटियर में
हम्म,
ये दोनों मार्शल कौमें हैं,
जी।
ट्राइबल रेस मानी गई है,
जी।
और इसीलिए इनका जो ऐतिहासिक सांचा ढांचा है वो एक होने का सबूत देता है।
जी। सर अंतिम प्रश्न हमारा है 2024 का चुनाव नज़दीक है जनता को क्या संदेश देना चाहेंगे चैनल के माध्यम से?
अब स्वाभाविक रूप से भारतीय संविधान बचाना है
जी।
तो भाजपा सरकार को हटाना है।
जी। बहुत बहुत धन्यवाद बात करने के लिए।